Well music player तो आप लोग सभी अपने पीसी या फिर laptop में यूज़ करते होंगे। music player एक ऐसा चीज़ है जो कि आप लोगों का पीसी या फिर laptop अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो, उसमें गाना सुन रहे हो, म्यूजिक सुन रहे हो, तो वो जो म्यूजिक का क्वालिटी है, music player चाहे तो आप लोगों का जो sound quality है वो और ज़्यादा अच्छा कर सकता है और ज़्यादा बेहतर बना सकता है। अगर आप लोगों के पास एक अच्छा music player होगा तो आप लोगों का जो sound quality है वो और ज़्यादा आप लोग बेटर बना सकते हो और ज़्यादा अच्छा कर सकते हो। बेसिकली हम लोग आज की इस Video में ऐसे पांच music player के बारे में बात करने वाले हैं जिसको कि यूज़ करके आप लोग अपने पीसी या फिर laptop में जो म्यूज़िक का जो आउटपुट है उसको और ज़्यादा बढ़िया कर सकते हो और ज़्यादा अच्छा बना सकते हो। अब देखो, मैंने इसमें काफ़ी सारा music player इंक्लूड किया है, तो Video पे बने रहना, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग Video होने वाला है। तो अगर आप लोग हमारे चैनल में न्यू विजिट किए हो, आप लोग हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन कॉल पे सेट जरूर कर लेना, क्योंकि आप लोग का एक SUBSCRIBE और एक लाइक ना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा कीमती है। इस Video के रिगार्डिंग या किसी और Video के रिगार्डिंग किसी भी टाइप का Doubt हो तो आप लोग हमें instagram में जाकर के मेरे से पर्सनली पूछ सकते हो। आईडी आप लोगों का मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो भलो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कौन-कौन से हैं वो पांच music player जो कि आप लोग अपने पीसी में इंस्टॉल कर सकते हो फॉर बेटर sound quality. बात करेंगे फिफ्थ नंबर का music player से, जिसको कि यूज़ करके आप लोग जो अपना म्यूजिक का क्वालिटी है वो और ज़्यादा अच्छा बना सकते हो और ज़्यादा बेटर बना सकते हो। फिफ्थ नंबर का music player जो है उसका नाम है विनैप। अब देखो, विनैप को मैं बहुत पहले से यूज़ कर रहा हूँ। इवन अगर मैं बोलूँ तो विनैप को 2015-16 के आसपास से मैं यूज़ कर रहा हूँ, जब windows 7 में यूज़ करता था। और उस समय जो विनैप था वो windows 7 का प्लेयर में काफ़ी ज़्यादा मेरे को अच्छा आउटपुट देता था। अगर आप लोग एक windows 7 या फिर windows 8 यूज़र हो तो ये जो विनैप है आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा काम का होगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा म्यूज़िक का आउटपुट आप लोगों को इसमें देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आप लोगों को इसमें विजुअलाइजेशन का भी सपोर्ट देखने को मिल रहा है, यानी कि जो डिज़ाइन वाला जो आप लोग देखे होंगे Video टाइप का गाना बजता है तो देखने में जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में, तो वो भी आप लोगों को इसमें देखने को मिलेगा। ओवरऑल अगर मैं बोलूँ तो ये जो music player है आप लोगों को इंटरफेस वाइज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में, मेरे को तो सही लगता है देखने में इंटरफेस। बाकी आप देख लेना, ज़्यादा एमबी का भी नहीं है, कुछ 15-20 एमबी के आसपास का होगा। तो अगर आप लोगों को जाना है, इसको डाउनलोड करना है तो आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हो विनैप की ऑफिशियल वेबसाइट से। उसके बाद जो music player है वो फोर्थ नंबर का, उसका नाम है म्यूजिक बी। अब देखो, ये जो म्यूजिक बी है ये मैंने हाल ही फिलहाल में मैंने यूज़ करना स्टार्ट किया है। अब ये music player जो दिखने में है वो एकदम सिंपल टाइप का ही दिखने में, आप लोगों का इंटरफेस वाइज उतना कुछ उतना कुछ अच्छा मेरे को इंटरफेस इसका नहीं लगा है। ओके, नॉर्मल सिंपल इंटरफेस है।
और आप लोगों को इसमें equalizer का भी सपोर्ट देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा चीज़ है। आप लोगों को इसमें equalizer में आप लोगों को काफ़ी सारा चीज़ देखने को मिल रहा है, तो आप लोग चाहो तो इसको भी यूज़ कर सकते हो। ओवरऑल अगर आप लोगों को एक सिंपल दिखने वाला एक equalizer, अच्छा ठीक ठाक equalizer वाला music player चाहिए तो आप लोग इसको एक बार कंसिडर कर सकते हो। उसके बाद जो music player है थर्ड नंबर का, वो है windows 10 या फिर windows 11 का जो ग्रोव music player है वो। अगर आप लोग एक windows 10 या फिर windows 11 यूज़र हो तो आप लोगों का जो इनबिल्ड वाला ये music player है वो अभी वाला काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब देखो मैं windows 10 वाला का तो बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि windows 10 वाला क्या पता अपडेट नहीं हुआ होगा, बट अभी जो windows 11 में चल रहा है उसमें equalizer का भी सपोर्ट देखने को मिल रहा है, जो कि आप लोगों का sound quality को काफ़ी ज़्यादा अच्छा बना देता है। साथ ही साथ आप लोगों को इसमें अलग से कुछ प्रीसेट्स भी देखने को मिल रहा है, जिसको कि आप लोग अपने video में अगर आप लोग कोई मूवी वगैरह देख रहे हो या आप लोग कोई म्यूज़िक वगैरह सुन रहे हो तो उसमें आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा काम देता है वो प्रीसेट सब। ओके, तो इसको भी आप लोग कंसिडर कर सकते हो। अगर आप लोग windows 10 यूज़ कर रहे हो तब आप लोग एक चीज़ देख लेना कि आप लोग ये जो ग्रोव music player है विंडोज़ का वो अपडेट है कि नहीं। अब देखो अपडेट करने के लिए आप लोग सिंपली माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में चल जाना और माई लाइब्रेरी करके होगा, वहां पर ही music player आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग सिंपली बस अपने जो music player उसको अपडेट कर देना, और अगर आप लोगों का वो सब फीचर नहीं होगा, equalizer वगैरह फीचर नहीं होगा, तो आप लोगों का वो windows 10 वाला में भी आ जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों सेकंड नंबर का music player के बारे में, जिसको कि यूज़ करके आप लोग अपना म्यूजिक क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा कर सकते हो। लिटरली अगर मैं बोलूँ तो ये music player मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, देखा जाए तो इंटरफेस वाइज भी ठीक ठाक है। और अगर मैं बोलूँ तो इसमें equalizer में ढेर सारा आप लोगों को इसमें इफेक्ट्स देखने को मिल रहा है, ढेर सारा आप लोगों को इसमें प्रीसेट्स देखने को मिल रहा है, जिसका नाम है एम्प music player. जी हाँ दोस्तों, A I M P AMP music player आप लोगों को इसका नाम है। तो आप लोग इसको भी जाकर के जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से डाउनलोड कर सकते हो। इसका भी लुक ठीक ठाक है, आप लोगों को देखा जाए तो आप लोगों को इसका लुक सही लगेगा देखने में। और इसमें आप लोगों को जो इक्वलाइजेशन जो आप लोगों का equalizer है उसका जो सेटिंग्स वगैरह भी आप लोगों को बहुत सारा चीज़ आप लोगों को इसमें देखने को मिल रहा है। तो आप लोग इसको भी जाकर के एक बार यूज़ कर सकते हो। ये जो music player है ये बिल्कुल बिल्कुल टोटली फ्री है, तो आप लोग किसी भी टाइप का इसके लिए आप लोगों को पैसा देने का ज़रूरत नहीं है। अब देखो इसके बाद जो मैं आप लोगों का music player बताने वाला हूँ ना, ये music player का नाम है Boom 3D। जी हाँ दोस्तों, आप लोग मोबाइल में भी Boom 3D को एक ना एक बार ज़रूर यूज़ किए होंगे। Boom 3D काफ़ी ज़्यादा अच्छा music player है अगर मैं बोलूँ। अभी भी अगर मैं किसी music player को यूज़ करता हूँ वो एक Boom 3D ही है। अगर मैं किसी भी म्यूज़िक को प्ले करता हूँ तो Boom 3D जो है आप लोगों का sound quality है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बना देता है। अगर मेरे को बेस चाहिए तो मैं वहाँ से बेस इंक्रीज कर देता हूँ तो मेरा बेस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ तक कि मेरे को इसमें थ्री जो सराउंड साउंड का इफेक्ट है वो भी देखने को मिलता है, जो कि मेरा साउंड क्वालिटी को काफ़ी ज़्यादा अच्छा बना देता है, जो कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा इसका अच्छा फीचर लगता है। बट इसका डिसएडवांटेज ये है, आप लोगों का ये जो सॉफ्टवेयर ये पेड सॉफ्टवेयर है, तो आप लोगों को ये चीज़ देखना पड़ेगा। अगर आप लोगों के पास मनी है तो आप लोग इसको कंसिडर कर सकते हो। बाकी आप लोग मेरे सब्सक्राइबर हो, आप लोगों को पता ही है आप लोगों तो यही था दोस्तों ऐसे पांच म्यूज़िक प्लेयर जिसको कि आप लोग अपने पीसी या फिर laptop में यूज़ कर सकते हो। अब ये सारे म्यूज़िक प्लेयर मैंने खुद पर्सनली यूज़ किया हुआ है, तभी जाकर के मैंने आप लोगों को सजेस्ट किया है। तो अगर आप लोग एक पीसी या फिर laptop यूज़र हो तो एक ना एक बार इस इन म्यूज़िक प्लेयर पे ज़रूर एक बार नज़र डालना, आप लोगों को क्या पता पसंद आ जाए। इनमें से जो मेरे को फर्स्ट वाला है और जो सेकंड वाला है वो मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर मैं बोलूँ म्यूज़िक वाइज तो आप लोग एक बार इसको भी यूज़ कर सकते हो। तो उम्मीद है कि दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो भाई लोग वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पहली बार आए तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। फिर होंगे इस नए वीडियो को लेकर। इस वीडियो के रिगार्डिंग या किसी और वीडियो के रिगार्डिंग किसी भी टाइप का डाउट हो तो आप लोग हमें instagram में जाकर के मेरे से पर्सनली पूछ सकते हो। आईडी आप लोगों को मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो भले चलिए बाय बाय।